मैं तुम्हें आज लड़कियों के कुछ ऐसा साइकोलोजिकल साइन बताऊंगा जिससा जानने के बाद तुम समझ जाओगे कि वोक अब तुम्हारे साथ सोना चाहती है बहुत बार लड़की लड़के को देखते हैं रोमांटिकली खिचाब मैसुस करती है और लड़के के तरफ बुरी नजर से देखती है और गंदे-गंदे खैल उसके दिमाग में चलते रहते हैं ऐसा होता है लड़किया लड़के को देखकर कालपनिक दुम्हां में खो जाती है लेकिन बहुत सारे लड़के ऐसे मौकों को मिस कर देते हैं देखो लड़किया कोई सीन की रेट नहीं करना चाहती है इसलिए वो लड़के को छोटा सा सिगनल देती है और यही तरीका होता है लड़कियों का फ्लर्ट करने का लड़कियों को अच्छा लगता है जब कोई बहुत बार नाना करते हुए आखिर में उनकी बात मान जाता है अगर लड़की तुम्हें चूने का बहाना ढूंडती है या तुम्हारी छाती पर हात रखती है या बहुत बार ऐसा होता है कि लड़की ज़ादा चिपकती है कभी बाइक पर बैटी हो तो अपने शरीर के सामने की हिस्सो को तुम्हारे पीट से छूती है तो समझो लड़की तुम्हारे साथ सोना चाती है ये दो लाइन अपने दिमाग में बेठा लो अगर लड़की तुमसे कहें मैं बहुत बोर हो रही हूँ या तुमसे कहें मेरा प्लान कैंसल हो गया तो समझो वो तुमारे साथ सोना चाहती है टाइम स्पेंड करना चाहती है ऐसे वोको पर उससे कहो चलो घूम कर आते हैं और ऐसी किसी जगा चले जाओ जहाँ दूर दूर तक कोई ना हो लड़कियों को अपने प्लान्स बताओ जैसे मैं सटेडे संडे पार्टी करता हूँ मैं दोस्तों के साथ घूमने जाता हूँ अगर लड़की इंट्रिस्टड होगी वो जरूर तुमसे कहेगे मुझे भी पार्टी ले चलो या कल हम घूमने जाएंगे अगर लड़की तुम्हारे सामने छोटे बच्चे हैं या पेट को किस करती है और बार बार तुम्हारे तरफ देखती है तो समझो लड़की तुम्हारे साथ रोमांटिकली खिचाब मैसुस करती है वो तुम्हारे साथ सोना चाती है तुम्हारे साथ वक्त दिताना चाती है अगर लड़की तुमसे बार बार कहे मुझे सर्दी हुई है या बोले मेरा बाड़ी पेन कर रहा है तो समझो वो तुम्हारे साथ रिलाक्स होना चाहती है ऐसे कभी तुम्हारे साथ हो तो लड़की का हाथ पकड़ो और इसे ऐसी जगा ले जाओ जहाँ दूर दर तो कोई ना हो अगर लड़की तुम्हें अपने जिस्म दिखाती है मेरा कहने का मतलब वो नहीं जो आप सोच रहे हो मेरा मतलब है मानों लड़की ने टीशेट पैना है और लड़की टीशेट उठा कर अपने नाभी दिखाती है साड़ी पैनी है तो बार बार पल्लू गिराती है या तुम्हें देखकर इसकर अप साइड में रख दिया हो तो समझो वो तुम्हारे साथ सोना चाहती है बहुत बार लड़की तुम्हें देखकर अपने हाथ की घड़ी, बैंड, चूड़ी, येरिंग या पायल उतारती है तो इसको भी तुम इन्वेटेशन समझ सकते हो लेकिन ये उतना परफेक्ट नहीं है अगर लड़की तुम्हारे चीजों को चूराती है जैसे पेंड, देंग, बैंड और तुम्हारे चीजों को तुम्हें दिखा कर कहती है आज से ये मेरा है तो समझो वो तुम्हारे साथ सोना चाहती है